नमस्कार, स्वागत आप सभी का। आपके साथ मैं हूं पुनीत। इस साल के सबसे बड़े शादी समारोह के लिए Jamnagar सज धज कर तैयार है। reliance इंडस्ट्रीज के सीएमडी Mukesh Ambani के बेटे anant ambani और राधिका मर्चेंट की प्री वेडिंग सेरेमनी की शुरुआत अन्न सेवा से हुई। प्री वेडिंग सेरेमनी में शिरकत करने के लिए देसी मेहमानों के साथ विदेशी मेहमान भी गुजरात के Jamnagar पहुंच रहे हैं। World famous pop singer Rihanna पहुंची हैं। बॉलीवुड के बादशाह shahrukh khan अपने अपने बेटे आर्यन और बेटी suhana khan के साथ पहुंचे हैं और वहीं अभिनेता सलमान खान, अर्जुन कपूर भी इस भव्य आयोजन में शामिल होने पहुंचे हैं। रणबीर कपूर, आलिया भट्ट के साथ नीतू सिंह भी प्री वेडिंग सेरेमनी में शामिल हुई हैं। दुबई के जाने माने बिजनेसमैन मोहम्मद अली अलब्बर भी इस फंक्शन में पहुंचे हैं। reliance इंडस्ट्रीज लिमिटेड के कॉर्पोरेट अफेयर्स के निदेशक परिमल नथवानी की फैमिली भी यहां पर पहुंची हुई है। तो परिवार के सदस्यों का भी Jamnagar पहुंचना जारी है। akash ambani अपनी पत्नी श्लोका के साथ छोटे भाई के फंक्शन में शामिल होने के लिए आज पहले ही पहुंच गए थे। anant ambani और राधिका मर्चेंट की प्री वेडिंग सेरेमनी में शामिल होने के लिए मार्क जुकरबर्ग भी पहुंचे हैं। फेसबुक के सह संस्थापक हैं मार्क जुकरबर्ग। तो सेलिब्रिटीज के पहुंचने का सिलसिला जारी है और ये लगातार एक के बाद एक सेलिब्रिटीज जो हैं वो पहुंच रहे हैं। 1 से लेकर 3 मार्च तक ये प्री वेडिंग सेलिब्रेशन जो है वो चलना है और इसके लिए अनंत और राधिका को शुभकामनाएं देने के लिए बड़ी बड़ी हस्तियां पूरी दुनिया से अलग अलग जगहों से यहां पर पहुंची हैं। सलमान खान भी पहुंचे हैं और कौन कौन से प्री वेडिंग में मेहमान शामिल होने वाले हैं वो लिस्ट तो आप देख ही रहे हैं कि क्रिकेट जगत से भी बड़ी बड़ी हस्तियां, खिलाड़ी जो हैं वे पहुंचेंगे। इसके अलावा मार्क जुकरबर्ग भी यहां पर पहुंच चुके हैं और सलमान खान की बात करें या सचिन तेंदुलकर की बात करें वे भी पहुंचे हैं। देखिए shahrukh khan अपनी फैमिली के साथ, उनके बेटे और बेटी दोनों के साथ वे यहां पर पहुंचे हुए हैं। रिहाना की टीम भी यहां पर पहुंची और ख़ास तौर पर एयरपोर्ट पर यहां खास इंतजाम किए गए हैं। जो मेहमान पहुंच रहे हैं उनके लिए लग्जरी कार्स यहां पर तैनात की गई हैं जो उन्हें होटल तक लेकर जाएगी। रोल्स रॉयस आप देख सकते हैं वो भी यहां पर है। इसके अलावा BMW, Audi और मर्सिडीज बेंज, ये सारी गाड़ियां यहां पर तैनात की गई हैं क्योंकि खास मेहमान हैं तो उनके लिए खास इंतजाम भी यहां पर देखने को मिल रहे हैं।
और अंबानी परिवार अपनी सादगी के लिए तो हमेशा से जाना जाता रहा है। एक बार फिर से reliance इंडस्ट्रीज के सीएमडी mukesh ambani की सादगी कैमरे में कैद हुई। फोटोग्राफर मितेश दोधिया का भी mukesh ambani ने बाकी मेहमानों की तरह ही स्वागत किया और फिर उन्हें खास तौर पर anant ambani और राधिका मर्चेंट से मिलवाया भी। देखिए ये तस्वीरें।
આનંદ ને રાધિકા
हाँ
આવી ગયા, મેરેજ નું ઇન્વિટેશન આપ.
Anant sir, Anant sir media से
All the best.
यहीं से ले लो। विशाल अरे जाओ जाओ, साइड साइड दादा फोटो कर दे। एक मिनट, एक तीनों का दादा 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 साइड साइड।
જય શ્રી કૃષ્ણ ભાઈ.
अंबानी परिवार के सबसे छोटे बेटे और उद्योगपति anant ambani और राधिका मर्चेंट की प्री वेडिंग सेरेमनी की शुरुआत अन्न सेवा से हुई। 51,000 लोगों को Jamnagar में reliance टाउनशिप के पास जोगवड़ गांव में mukesh ambani, anant ambani और राधिका मर्चेंट सहित अंबानी परिवार के अन्य सदस्यों ने गांव वालों को पारंपरिक गुजराती खाना परोसा। राधिका की नानी और माता पिता वीरेन और शैला मर्चेंट ने भी अन्न सेवा में हिस्सा लिया। भोजन के बाद लोगों ने पारंपरिक लोक संगीत का आनंद उठाया। पारंपरिक परंपरा को आगे बढ़ाते हुए anant ambani ने अपने विवाह पूर्व कार्यक्रमों की शुरुआत अन्न सेवा से की है। अन्न सेवा में पहुंचे लोगों ने अंबानी परिवार का आभार जताया और उन्हें दुआएं दी।
आज हमारे गांव जोगोड़ में बहुत नामी बहुत बढ़िया प्रसंग किया है। धीरूभाई अंबानी परिवार बहुत बढ़िया सबको खाना खिलाया है, वो सब खुश है।
यहाँ पे mukesh ambani और उनके परिवार के साथ सभी लोग आए थे और हमको खाना खिलाया, बहुत अच्छा लगा।
मुकेश भाई आए थे, राधिका बहन थी, बॉस भी थे इधर, सबने अपने हाथों से पब्लिक को खाना खिलाया। और आज जो देखोगे तो गांव में बहुत खुशी का माहौल है।
reliance इंडस्ट्रीज के चेयरमैन mukesh ambani के बेटे anant ambani और राधिका मर्चेंट की प्री वेडिंग सेरेमनी को लेकर Jamnagar के जोगवड़ गांव में काफी उत्साह का माहौल है। लोगों के बीच reliance इंडस्ट्रीज के चेयरमैन mukesh ambani अलग अंदाज में दिखे। उन्होंने लोगों से गुजराती में बातचीत भी की।
આપણે આજે અનંત ને રાધિકાનું સેલિબ્રેશન આપણે ગામથી શરૂ કર્યું, કારણ કે મારા મમ્મી પણ જામનગરના, આપણે બધા એક જ ગામના, અને આ આપણે 30 વર્ષમાં જેટલું જામનગરમાં કર્યું છે એટલું આખી દુનિયામાં નામ કર્યું છે જામનગરનું, એના માટે તમારો બહુ બહુ આભાર.
anant ambani और राधिका मर्चेंट की प्री वेडिंग सेरेमनी में शामिल होने के लिए आकाश और shloka ambani भी Jamnagar पहुंच चुके हैं। प्री वेडिंग सेरेमनी के लिए Jamnagar को खूबसूरती के साथ सजाया गया है।
इस साल के सबसे बड़े शादी समारोह में शामिल होने के लिए ग्लोबल गेस्ट गुजरात के Jamnagar पहुंच रहे हैं। फिल्म अभिनेता सलमान खान Jamnagar पहुंच चुके हैं। इसके अलावा दूसरे मेहमानों के पहुंचने का सिलसिला भी लगातार जारी है। कई ग्लोबल मेहमान इस साल की सबसे बड़ी शादी में शरीक होंगे। करीब 1000 VVIP guest इस समारोह में पहुंचेंगे। 1 से 3 मार्च तक अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की प्री वेडिंग सेरेमनी होगी और फिर 12 जुलाई को ये दोनों शादी के बंधन में बंधेंगे। अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की प्री वेडिंग सेरेमनी को लेकर देश विदेश से कलाकार Jamnagar पहुंच रहे हैं। पॉप स्टार सिंगर रिहाना भी Jamnagar पहुंच चुकी हैं। मशहूर सिंगर रिहाना टीम के साथ Jamnagar पहुंची हैं। वहीं फिल्म अभिनेता अर्जुन कपूर भी Jamnagar पहुंच चुके हैं। रणबीर कपूर, आलिया भट्ट और नीतू सिंह समारोह के लिए Jamnagar में हैं। 1 से 3 मार्च तक होने वाले प्री वेडिंग सेरेमनी के लिए तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। अंबानी परिवार में हो रहे इस शादी समारोह को इस साल का सबसे बड़ा समारोह माना जा रहा है। इस साल की सबसे बड़ी शादी और शादी के समारोह में दुनिया के सबसे बड़े दिग्गज मेहमान के तौर पर शामिल होंगे। अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की प्री वेडिंग सेरेमनी में बिल गेट्स, मेटा के मार्क जकरबर्ग, भूटान नरेश, कतर के प्रधानमंत्री और कनाडा के पूर्व प्रधानमंत्री समेत फिल्म जगत के कई बड़े सितारे भी शामिल होंगे। मेहमानों की लिस्ट में एडोबी के CEO Shantanu Narayan और डोनाल्ड ट्रंप की बेटी इवांका ट्रंप भी शामिल हैं। खेल जगत से सचिन तेंदुलकर, महेंद्र सिंह धोनी और रोहित शर्मा जैसे क्रिकेटर शामिल होंगे। आध्यात्मिक जगत से सदगुरु भी प्री वेडिंग सेरेमनी में शामिल होने वाले हैं। 12 जुलाई को अनंत और राधिका की शादी होगी, जिस पर न सिर्फ देश बल्कि पूरी दुनिया की निगाहें टिकी हुई हैं। Bureau report, news 18।
Jamnagar में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के इस इवेंट से स्थानीय लोग काफी खुश हैं, उत्साहित हैं। प्री वेडिंग को लेकर युवाओं में खुशी का माहौल है। स्थानीय बिजनेसमैन का भी मानना है कि reliance ने Jamnagar को ऑयल सिटी की पहचान दी है। अब Jamnagar में इंटरनेशनल लेवल की प्री वेडिंग सेरेमनी होने से Jamnagar को मैरिज डेस्टिनेशन के तौर पर भी नई पहचान मिली है।
એ મોટી ગાડી આવી, મોટા મહેમાનો લાવી, Jamnagar માટે લીલે લીલા લેર છે.
इस साल के सबसे बड़े शादी समारोह के लिए Jamnagar सज धज कर तैयार है। reliance इंडस्ट्रीज के सीएमडी Mukesh Ambani के बेटे अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की प्री वेडिंग सेरेमनी है।
Jamnagar में मेहमानों के लिए महंगी कारों का इंतजाम किया गया है। प्री वेडिंग सेरेमनी में आने वाले मेहमानों के लिए महंगी कारें रखी गई थी। एयरपोर्ट पर मेहमानों के स्वागत के लिए करोड़ों रुपए की लग्जरी कारों का बेड़ा तैनात किया गया है। रॉल्स रॉयल, BMW, Mercedes समेत कई कंपनियों की कारें हैं। Anant Ambani और राधिका मर्चेंट की प्री वेडिंग सेरेमनी में shahrukh khan परिवार के साथ शामिल हुए हैं। शाहरुख के बेटे aryan khan और बेटी suhana khan भी Jamnagar पहुंचे। दुबई के बिजनेसमैन मोहम्मद अल अवर भी प्री वेडिंग सेरेमनी में शामिल हुए हैं। बिजनेसमैन मोहम्मद अल अवर परिवार के साथ पहुंचे। मशहूर पॉप सिंगर रिहाना भी प्री वेडिंग सेरेमनी में शामिल हो गई हैं। उनकी टीम पहले ही पहुंच गई थी। Jamnagar में एक अंतर्राष्ट्रीय प्री वेडिंग आयोजित करके अंबानी परिवार ने खुद को गुजराती होने पर गर्व महसूस कराया है। ऐसे में स्थानीय लोगों में खास तौर पर युवाओं में काफी उत्साह है। Jamnagar में प्री वेडिंग कार्यक्रम आयोजित करने के लिए अंबानी परिवार को धन्यवाद दिया। उन्होंने गाना गाकर अपनी खुशी का इजहार भी किया।
એ મોટી ગાડી આવી, મોટા મહેમાનો લાવી, Jamnagar માટે લીલે લીલા લેર છે।
Anant Ambani और राधिका मर्चेंट की प्री वेडिंग सेरेमनी के लिए मुंबई न जाकर गुजरात के Jamnagar को चुना गया। अंबानी परिवार के इस फैसले से स्थानीय लोग काफी खुश हैं। प्री वेडिंग फंक्शन से कारोबारी तक में काफी उत्साह देखने को मिल रहा है। बिजनेसमैन मानते हैं कि reliance ने Jamnagar को ऑयल सिटी की पहचान दी है। अब Jamnagar में प्री वेडिंग सेरेमनी होने से Jamnagar को नई पहचान मिली है।
अंबानी परिवार के जो सुपुत्र हैं अनंत जी, उनके प्री वेडिंग फंक्शन करके और प्रधानमंत्री के आह्वान के अनुरूप कि भाई लोगों को अपने देश में ही बड़े फंक्शन करने चाहिए, अपने परिवार के जो शादी के कोई फंक्शन है या प्री वेडिंग के फंक्शन है, destination wedding should be in India. तो उस तरह से जो उसने अपने ये फंक्शन प्री वेडिंग का 3 दिन का जो Jamnagar में रखा है, ये Jamnagar को एक नई पहचान दी है।
स्थानीय व्यापारी मानते हैं कि अंबानी परिवार की प्री वेडिंग से Jamnagar में नए मौके खुलेंगे। देश विदेश से वीआईपी लोगों के Jamnagar आने से Jamnagar का नाम विश्व स्तर पर चमका है। आने वाले समय में लोग प्री वेडिंग और डेस्टिनेशन वेडिंग के लिए यहां पर आएंगे।
सालों के बाद भी याद रहेगा कि ऐसी इवेंट Jamnagar में भी हुई थी और इसकी वजह से एज अ बिल्डर हमें लगता है कि इसका बहुत बड़ा फ़ायदा Jamnagar को ऑलरेडी हुआ है और आगे भी होगा, क्योंकि इसकी वजह से लोग Jamnagar में प्री वेडिंग के लिए भी आएंगे, इसके डेस्टिनेशन वेडिंग भी यहाँ पे दूसरे शहर के लोग आके करेंगे, तो इसका भी बहुत बड़ा लाभ आने वाले समय में Jamnagar को मिलने वाला है।
कोकिलाबेन अंबानी से जुड़े परिवार ने प्री वेडिंग सेरेमनी पर खुशी जताई है। News18 के साथ पुरानी यादों को ताज़ा किया। उनका कहना है कि अंबानी परिवार ने Jamnagar में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का प्री वेडिंग समारोह आयोजित कर गुजराती होने का गर्व दिलाया है।
मैं तो ये मानता हूँ कि ये उनके Jamnagar के जो पास, मतलब Jamnagar के साथ जो एक अटैचमेंट है, इमोशनल अटैचमेंट है, उसी की वजह से ये सब कुछ हो रहा है। और दादी की बात बेटे ने मानी, बेटे के बात पोते ने मानी, तो उससे बड़ी बात क्या हो सकती है Jamnagar के लिए।
प्री वेडिंग सेरेमनी में शिरकत करने के लिए देसी मेहमानों के साथ विदेशी मेहमान भी गुजरात के Jamnagar पहुंचे हैं। परिवार के सदस्यों का भी Jamnagar पहुंचना जारी है। akash ambani अपनी पत्नी श्लोका के साथ छोटे भाई के फंक्शन में शामिल हो चुके हैं। News 18 के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।
Jamnagar में अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की प्री वेडिंग सेरेमनी के चलते यहां सारे के सारे होटल्स बुक हो चुके हैं और मेहमानों के स्वागत के इंतजाम भी किए गए हैं।
ऑयल सिटी Jamnagar में अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की प्री वेडिंग सेरेमनी 1 मार्च से 3 दिनों तक आयोजित की गई है। अंबानी परिवार के इस समारोह को लेकर पूरे Jamnagar में उत्साह का माहौल है। Jamnagar और उसके आसपास के सभी होटल पहले से ही बुक हो चुके हैं। इस प्री वेडिंग सेरेमनी में शामिल होने के लिए दुनिया भर से 1000 से ज्यादा वीवीआईपी मेहमान Jamnagar आ रहे हैं। हर होटल कारोबारी अपने होटल में अंबानी परिवार के मेहमानों का स्वागत करने के लिए उत्सुक है।
यहाँ पे अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट का वेडिंग का प्रिपरेशन पूर्ण तैयार जोश में चल रहा है और यहाँ पे वीवीआईपीस गाड़ियाँ, वीवीआईपीस मेहमान और सारे ही अपर लोग के लेवल लोग के आदमी आ रहे हैं और तैयारी पूर्ण जोश में चल रही है। और हमारी होटल भी 5-6 तारीख तक फुल है और ये एरिया की सारी होटल ऑलमोस्ट फुल चल रही है और हम लोग मेहमानों को अवकारने के लिए खूब आतुर हैं।
अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की प्री वेडिंग सेरेमनी 1 मार्च से 3 मार्च तक है, लेकिन Jamnagar के करीब करीब सभी होटल 25 फरवरी से लेकर 6 मार्च तक फुल हो चुके हैं।
Jamnagar के 3 स्टार 4 स्टार सभी होटलों में कहीं जगह लोकल लोग को नहीं मिल रही, क्योंकि भारत नहीं पूरे विश्व भर से यहाँ मेहमान है वो आने वाले हैं। जिस प्रकार से आप दृश्य देख रहे हैं Jamnagar की ये पूरी होटल इंडस्ट्रीज है, वहाँ सब तरीके से इंतजाम कर रहे हैं, क्योंकि पूरे विश्व से यहाँ VVIPs आने वाले हैं। इसको लेकर ही काफी यहाँ सजा धजा जा रहा है, क्योंकि पूरे विश्व से यहाँ Jamnagar में जो लोग आते हैं उसको किसी भी प्रकार की दिक्कतें न महसूस हो, तकलीफें न पड़े, उसके लिए यहाँ सब तैयारियां कर रही है।
Jamnagar में अनंत अंबानी और राधिका मर्चेंट की प्री वेडिंग सेरेमनी की वजह से किसी भी होटल में जगह नहीं बची है। यहां तक कि स्थानीय लोगों को भी होटल में जगह नहीं मिल पा रही।
जिस प्रकार से आप दृश्य देख रहे हैं Jamnagar की सयाजी होटल में जो कोई लोग आने वाले हैं उसको welcome करने के लिए बोर्ड भी लगाए गए हैं। सारे होटल हाउसफुल हो चुकी है। स्थानीय लोगों को अभी होटल में स्टे करने के लिए जगह भी नहीं मिल रही। जिस प्रकार से बात की जाए Jamnagar में पहले भारतवर्ष से कोई भी मेहमान है वो आते थे तो Jamnagar की होटल का मुआयजा लेते थे। अभी Jamnagar में भारत के अलावा पूरे विश्व के मेहमान है वो reliance इंडस्ट्रीज में ये जो समारोह होने जा रहा है, प्री वेडिंग सेरेमनी होने जा रही है, उसमें आने वाले हैं। उसको लेकर ही Jamnagar से 20 से अधिक जो 3 स्टार 4 स्टार होटल है और अन्य भी होटल रेस्टोरेंट है वो फुल हो चुकी है, हाउसफुल हो चुकी है। 3 मार्च तक Jamnagar की सभी होटलों में कोई भी लोकल लोग को स्टे करने के लिए जगह भी नहीं मिल रही है।
Jamnagar में श्रीजी सयाजी होटल के जनरल मैनेजर ने कहा कि Jamnagar में अंबानी परिवार के शाही समारोह का आयोजन उनके लिए सौभाग्य की बात है। उनके होटल में 25 फरवरी से ही सब कुछ फुल हो चुका है और 6 मार्च के पहले कोई जगह नहीं है।
Jamnagar इतनी छोटी सिटी है, वहाँ पे इतना बड़ा इवेंट होने जा रहा है, जहाँ पे पूरे दुनिया से, आज तक ऐसा था Jamnagar में भारत से लोग आते थे और reliance वैसे भी बहुत सारे कॉर्पोरेट्स को लेके आता है Jamnagar. ये एक ऐसी इवेंट है जहाँ पे इंटरनेशनल लेवल के जितने भी बड़े बड़े कॉर्पोरेट्स हैं, बड़े इवेंट्स वाले हैं, वो आ रहे हैं। तो एक बहुत ही खुशी की खबर है। 25 तारीख से लेके 3 मार्च तक सयाजी हमारा होटल पूरा पैक है। वैसे ही आप कहीं पे भी आप जाके देखोगे किसी भी होटल में रूम नहीं है। ये एक बहुत ही अच्छी बात है हमारे Jamnagar के लिए।
Jamnagar के कारोबारी इस इवेंट को अपने लिए गर्व की बात समझ रहे हैं और कह रहे हैं कि पहली बार Jamnagar में कोई ऐसा इवेंट होने जा रहा है जिसमें दुनिया भर के दिग्गज आने वाले हैं।
reliance के सीएमडी mukesh ambani के बेटे की प्री वेडिंग हो रही है अनंत अंबानी और राधिका जी की। तो Jamnagar में इंटरनेशनल जो गेस्ट है वो आए हुए हैं। यहाँ पे एकोमोडेशन पूरे Jamnagar में उन्होंने किया हुआ है। Jamnagar के ऑलमोस्ट सब होटल पैक है और ये हमारे लिए प्राउड मोमेंट है कि इंटरनेशनल गेस्ट आते हैं तो यहाँ पे वो Jamnagar का टूरिज्म भी डेवलप होता है और हमारे लिए बहुत प्राउड मोमेंट ये हो रहा है। ये फर्स्ट टाइम Jamnagar में ऐसी प्री वेडिंग हो रही है।
Jamnagar शहर से अंबानी परिवार का बेहद लगाव है। यही वजह है कि Jamnagar में reliance की रिफाइनरी शुरू होने के बाद से लगातार Jamnagar का कायाकल्प होता गया। इसमें reliance इंडस्ट्रीज का बहुत बड़ा योगदान है। मौजूदा वक्त में Jamnagar विकास के नए कीर्तिमान गढ़ रहा है।
और इसी के साथ हमारी इस खास पेशकश में बस इतना ही। वक्त एक ब्रेक का है।